गोलवलकर ने यह साफ किया 1960 में अपने एक भाषण में कि आरएसएस ने तो कभी ये चाहा ही नहीं कि अंग्रेज देश छोड़कर चले जाए हमारा। मैं पढ़कर सुनाती हूँ उनके भाषण का एक हिस्सा जो उन्होंने 1960 में इंदौर, मध्य प्रदेश में दिया था। कई लोग पहले इस प्रेरणा से काम करते थे कि अंग्रेजों को निकाल कर देश को स्वतंत्र करना है। अंग्रेजों के औपचारिक रूप से चले जाने के बाद ये प्रेरणा ढीली पड़ गई। वास्तव में इतनी ही प्रेरणा रखने की आवश्यकता नहीं थी। हमें स्मरण होगा कि हमने प्रतिज्ञा में धर्म और संस्कृति की रक्षा कर राष्ट्र की स्वतंत्रता का उल्लेख किया है। उसमें अंग्रेजों के जाने न जाने का उल्लेख नहीं है। मतलब हम मनुस्मृति चाहते थे, हम चाहते थे कि अंग्रेज तो रह जाएं और जैसा हम चाहते हैं, हम उच्च जाति वाले, हम कैसे लोगों को दबाएं, हमारे ऊपर अंग्रेजों का जो है वो आशीर्वाद रहे, हम उनके चरण चाटुकार बनते रहे, वो ना जाएं। हमें उनसे कोई दिक्कत नहीं थी। हम तो केवल चाहते थे कि धर्म और संस्कृति की रक्षा करके राष्ट्र की स्वतंत्रता को बनाए रखे। और ये करने के लिए अगर अंग्रेज हमें वो सब करने देते जो मनुस्मृति में लिखा है तो हम तैयार हो जाते। यही कहना चाहते थे। समझे आप? ये है इनका चाल चरित्र और चेहरा। इन्होंने आजादी की लड़ाई में इतनी सी भी, इतनी सी भी कोशिश नहीं करी, हिस्सेदारी नहीं करी। आज बता रहे हैं राष्ट्र प्रेम के बारे में, आज बता रहे हैं देशभक्ति के बारे में, आज बता रहे हैं राष्ट्रीय ध्वज के सम्मान के बारे में। ये करेंगे सम्मान और ये देंगे हमें सर्टिफिकेट कि हम सम्मान करते हैं नहीं देश का, हम लोगों के साथ सौहार्द के साथ रहना चाहते हैं। ये ना कभी रह सके ना ये रहना चाहते हैं। इनके अंदर केवल नफरत है। इस नफरत को हमें प्यार में बदलने की आवश्यकता है। इसके लिए हमें कोशिश करते रहना पड़ेगा।